अलो दोस्तों गुड मॉर्निंग नमस्ते मेरे बड़े भाई बहिनों को चाहँ स्पास छोटों को धेश सारा प्यार मैं सबनम सागत करते हूं अपने निव ब्लोग में आप सबी का आप सब कैसे हो आसा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे मजे में होंगे सुबा के कामों से हमारे blog की शुरूआत हो गई है और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे new blog में तो आज जो भी हमारा सोई का पहले का काम था चूले की पुतायूता ही बहुत सारा हमने कर लिया है जारू पहँचा हमारा हो गया था उसके बाद में हमने चूला जला दिया है चूले पर भगोने में हमने रख दिया है राजमा उबलने के लिए तो हमारा तब तक राजमा उबल डा है और इधर हम थोड़े से जो हमारे लहसुन प्याज जो भी मसाले थे और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर नू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पसंद आये तो लाइक आना ना भूले तो आज हमने मिक्सी में ही पीस लिए हैं सारे मसाले तो आज हमने बहुत दिनों के बाद यह मिक्सी चलाई हुई है क्योंकि ज़्यादा हम mixi का यूज नहीं करते हैं तो आज यारोही के पापा भी घर पर ही थे इतने टाइम तो कहा कि नहीं mixi में ही पीषो ये जिद गएने लगे कि mixi किस काम की है तो हमने का चलो आज mixi में ही पीष लेते हैं तो आज हमने mixi में पीष लिया और mixi के लिए कोई अभी सूविधा नहीं है यहां पर अच्छे से बोर्ड लगा हो और उसमें पीष जाए तो इसी बज़े से ज़ादा mixi में नहीं पीषते हैं वैसे mixi भी है रखी रहती है तो कभी कभी पीष लेते हैं और इधर हमारा देखोर राजमा उबल गया है तो हमने थाली में कर लिया है और धनिया की पत्ती भी काट ली थी क्योंकि हरा धनिया हमारे पास था तो वो पत्ती भी हमने काट कर रख ली है नहीं तो घूल जाएंगे बाद में तो साथ में ही हमने काड लिये और सिलवटे पर हमने हल्दी मिर्चा पीस लिया है क्योंकि वहाँ पर हल्दी मिर्चा हमने नहीं पीसा था और वैसे भी पिसा वाला है तो हल्दी है मिर्च नहीं है तो इसी बज़े से हमने का कि सिलवटे पर ही हल्दी मिर्चा पीस लेते हैं और जो भी हमारा प्याजले सुनता वो हमने मिक्सी में ही पीस लिया था और चूला जला लेते हैं और राजमे को बनाना शुरू करते हैं तो हम बहुत दिनों के बाद अब की राजमा बनाने जा रहे हैं वैसे एक दो बार पहले भी खाया है लेकिन ज्यादा नहीं खाया है तो तो थोड़ वाला अभी रखा हुआ था थोड़ा सा बचा हुआ तो हमने आज इसको बना लेते हैं तो यह भी खतम हो जाएगा तब थोड़ा सा हमने डाल लिया है जीरा और पहले हमने एक बार बनाया था तो इसको पहले जो यह राजमा है उसको अच्छे से फ्राई कर लिया था उसके बाद में ही बनाया था तो आज हमने फ्राइ नहीं किया है आज ऐसे ही बनाएगे तो हमने का आज ऐसे ही बना कर देखते हैं तो जो हमने लहसुन प्याज पीसा हुआ था वो भी हमने डाल दिया है भुनने के लिए तो आज साधै साधै ही राजमे की सबजी साधी साधी बिल्कुल सिम्पल तरीके से ही बनाएंगे और अच्छे से भून लेते हैं और दो टमाटर भी हमने इसमें भून लिये थे ऊपर से टमाटर हम नहीं डालेंगे क्योंकि वो थोड़े से बड़े बड़े से रहते हैं फिर अच्छा नहीं लगता है तो सब की पसंद का ही बनाते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पसंद होते हैं उपर जो डाल देते हैं टमाटर तो इसी बज़े से हमने उसी में पीस लिये थे जो भी हमने मसाले पीसे हुए थे थोड़ा सा डाल देंगे नमक और उसके बाद में राजमा डाल देंगे अच्छे से हमारा भुन जाए जो हमारे मसाले हैं मसाले हमारे अच्छे से भुन गए थे उसके बाद में हमने डाल दिया है राजमा और नमक हमने पहले ही डाल दिया है जो भी हमारे मसाले थे हल्दी मिर्चा के साथ में ही नमक डाल दिया है और अच्छे से इसमें इसको मिक्स करे लेते हैं उसके बाद में हम डालेंगे पानी तो थोड़ा सा ही इसमें रसा बनाएंगे, ज़ाधा रसा नहीं बनाएंगे, बैसे चावल भी हमने बनाये हुए हैं, चावल भी बनाये हैं, और रोटियां भी सेंकेंगे, तो चावल तो हम वही पर बना लेंगे, गैस पर ही, क्योंकि यहाँ पर हमारे चूला रखा हुआ है इसमें कूकर बिल्कुल भी नहीं रुक रहा है और पीछे से बहुत ज़्यादा लपट निकल लई है तो इस वज़े से यहाँ पर कूकर नहीं बन रहा था तो हमने गैस पर ही चाबल बना लिये हैं और बैसे तो इन दिनों में ठंड की बज़े से ज़्यादा तर चूले पर ही खाना बनाते हैं और जो भी बरतन है वो सारे चूले पर आ जाते हैं लेकिन जो हमारा कूकर है वो सही से यहाँ पर चूले पर नहीं फिट हो रहा है तो इसको चूले को भी हम सभालेंगे कल या पर लगा देते हैं तो जो भी चोटे बड़े जो भी बरतन होते हैं वो आ जाते हैं और इधर हमने राजमा को भी चौक दिया है और तब तक हम पकने के लिए रख देंगे और थोड़ा सा ही पानी डाला है क्योंकि जाधा रसा नहीं बनाना है थोड़ा सा ही रसा बनाएंगे और तब तक हमारी सबजी पक रही है और बहुत ही धीरे आच में हमने कर दिया है चूले को क्योंकि पक ही गई थी बस थोड़ी सी हुई तो पकने को होती है क्योंकि राजमात जो हमारा होता है वो तो उबाल ही लेते हैं पहले से ही तो थोड़ी सी ही देर तक हमने रखी थी सबज देते हैं सबजी और आरोही को जो राजमे की सबजी होती है यह बहुत ही पसंद आती है क्योंकि जिस चीज में अगर दाना पड़े हो चाहे मतर का दाना हो चाहे कुछ भी हो डाल जैसा हो बना तो उनको आरोही को बहुत ही अच्छा लगदा है तो आरोही की भी हमने थाली त इक लेते हैं और सारे रोटिया हमने पतली वाली से नजी से नेMAN और ट्मिय है और सारे लोग खाना के लिए भी आ गए थे तो सारे लोगों पतली और यह होगी क्योंकि फोड़ी से सब्जी से वनी थी न संब भी आई थी is खाना खाने के लिए आगे थे और खाना भी हमारा सारा बन गया था और इधर उसके बाद में आ गये हैं रसोई में साप सफाई करने के लिए तो यहां की साप सफाई कर लेते हैं जो भी हमारा यह बोरा ओरा हम बिछाते हैं उसको भी सही से हम रख देते हैं इसाप से और जो उड़वा हैं इनको भी इनको उड़वा भी बोलते हैं बैठका भी बोलते हैं जो भी जो कोई बोलता है वो अपने अपने यहां की भासाएं होती हैं तो हमारे यहां तो ज्यादा तर इनको उड़वा बोला जाता है और जो पतले पतले से बनाया जाते हैं उनको बैठका बो थें यह हमारे खंडे के दिनों में इधर का जैदा सूरा की वेडिर्व के लिमने आपर की थेरा चाहे independent में और मेंे ली मां यूफ भाइन के दिनों में फीछर के दिने लूट लेकिन हमेंन और आपकान पर में क्वा OF करना क्रूश्य करें साथ्या है टैसे रसोई में और सारी जगे पर हम बहुत ही अच्छे से साब कपड़े बहुत से फैसे इस ओंड जब रहे हैं और और तुकल Events पहले यहां का काम कर लेटेंंगा यहां पूताई है कर लेते हैं तो हम कई दिनों से यहां की रसोई है इसको बना रहे हैं तो यह बन नहीं अभी पाई है हमारी तो आज बन कर रेडी हो जाएगी क्योंकि यहां पर जो पुताई सिर्फ हमारी रह गई है वो भी कर देते हैं उसके बाद में बस आप कुछ यहां पर नहीं करना है उसके बाद में सिर्फ खाना ह सब्सक्राइब में लगा रहता है तो इस वजह से हमने का इस पर ये चिकनी मिट्टी से पुताई कर देते हैं तो अच्छा रहेगा, तो यहां के पुताई कर देते फ्र कूर आ याम् बीदे भी थे ही जानी अपया सबना हो जाते हैं सुबे के टाइम जाधा उसके बाद थोड़ा बहुत टाइम तो मिली ही जाता है निकाली लेते हैं नहीं मिलता है फिर भी निकाल लेते हैं और इदर जो हमारा दुदगडवे का धकन था उसमें भी हमने पुताई कर दी है अच्छे से क्योंकि उस दिन लेस लगाया था और अच्छे से पुताई करके उसको भी उपर ही रख दिया है धक दिया है दुदगडवे को तो इसमें किसी जो जब हम लोग खाना बनाएंगे तब वो इसमें थोड़ा बहुत सामान हम लोग रख लेते हैं तो हमारा सुरच्चित रखा रहता है तो इसी वज़े से इसको हमने बनाया था धकन को अच्छे से पुताई कर देते हैं और उसके बाद में हम कल या परसों में यहाँ पर खाना बनाएंगे क्योंकि शुबए का खाना हम यहीं पर किसी-किसी दिन बनाएंगे सारे लोग धूब में ही चले आते हैं खाना खाने के लिए फिर सब के लिए खाना च्छत पर ही लाना पड़ता है तो इसी वज़े से हमने का यहीं पर रशोऑ बना देते हैं और यहीं पर सारे लोग बैट कर खाएंगे तो अच्छा लगेगा दीदी इधर धुलकर डाल नहीं है चावल सूखने के लिए तो चावल सूखने में तो बहुत ही टाइम लग जाएगा दो दिन तो लगी ही जाएंगे और हमारे यहां तो बंदर इस समय आ रहे हैं चावल उसके बाद में ही आठा पिसवाते हैं और उसके बाद में हमारा छटपर की रसोई में पुताई हुक कर दी थी हमने अच्छे से सारी जगे पर पुताई कर दी थी जितने भी हमारी पुताई कर नहीं थी और यहां पर आ गये हैं नीचे तो जो आरोही का ये बैग है बहुत ही गंदा हो गया था बहुत जल्दी से बच्चे जो कपड़े भी गंदे बहुत जल्दी से कर लेते हैं और बैग जो भी होता है वो भी गंदे कर लेते हैं और बैग भी धुल दिया है और इधर ये हमारा बेड फीट था तो इसको भी हमने आज उतार दिया है हमने का इसको भी धुल देते हैं और बाकी के कपड़े हमने धुल कर डाल दिये थे वो आप सभी को नहीं दिखाया है तो ये भी धुल कर डाल देते हैं सूखने के लिए औ और उसके बाद में हम धूल लेते हैं क्योंकि काले बरतन जो चूले परके होते हैं वो धूलो तो हाथों में काला काला सा लग जाता है तो बहुत ही अच्छे से धूलने पड़ते हैं तो नाकून नाकून के पास में काले काला से भर जाता है और आज का ब्लोग दोस्तों बस यहीं तक आज का ब्लोग हमारे कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लोग के साथ में तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते